हेलो गाइज, आप लोगों ने मुझे कमेंट करके पूछा था कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और PNB दोनों में से best bank कौन सा है जिसमें हम अपना ऑनलाइन घर बैठे हम सेविंग अकाउंट ओपन कर पाएँ। तो आज मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूँ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए या फिर PNB में अकाउंट ओपन करना चाहिए, दोनों में आपको क्या क्या फीचर्स फैसिलिटी मिलता है, सर्विसेज मिलता है, इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए जानते हैं। दोस्तों, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और PNB bank दोनों ही गवर्नमेंट का बैंक है जो कि पब्लिक सेक्टर बैंक होती है, जिसमें सबसे पहले इंटरेस्ट रेट की बात करें तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में 2.70% के अनुसार सालाना इंटरेस्ट रेट मिलता है, ब्याज मिलता है। वहीं पे PNB bank में बात करें तो 2.70% के अनुसार सालाना ब्याज मिलता है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और PNB दोनों ही बैंकों में आपको घर बैठे अकाउंट ओपनिंग का ऑप्शन मिल जाता है, जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन से फुल KYC complete कर सकते हैं। घर बैठे आपको ब्रांच जाने की ज़रूरत नहीं है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में सेविंग अकाउंट, डिजिटल अकाउंट और पेंशन अकाउंट ऑनलाइन ओपन करने का फैसिलिटी मिलता है, जिसे आप घर बैठे सेविंग अकाउंट या फिर डिजिटल अकाउंट या फिर पेंशन अकाउंट को ओपन कर सकते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में। पंजाब नेशनल बैंक में भी आपको ऑनलाइन के कई सारे सेविंग अकाउंट के टाइप मिल जाता है, जिसमें आप कई सारे सेविंग अकाउंट के टाइप आप देख सकते हैं, जिसमें से आप कोई भी अपना अकाउंट चूज करके, अकाउंट टाइप को चूज करके घर बैठे ही अकाउंट ओपन कर सकते हैं और वीडियो KYC complete कर सकते हैं। आपके मन में एक सवाल होगा कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और PNB में क्या दोनों में से जीरो बैलेंस अकाउंट में अवेलेबल है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में zero balance account online open नहीं कर सकते हैं। वहीं पे पंजाब नेशनल बैंक में ऑनलाइन आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जिसमें मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। PNB में आपको बेसिक सेविंग डिपॉजिट अकाउंट जो कि फुल्ली जीरो बैलेंस अकाउंट होता है, जिसमें आपको चेकबुक और पासबुक और जो डेबिट कार्ड है वो भी आपको दिया जाता है। तो आप चाहें तो जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हैं घर बैठे पंजाब नेशनल बैंक में। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, सीधे आप उस पेज पे जा सकते हैं। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं मिलता है, लेकिन आप घर बैठे अकाउंट ओपन कर सकते हैं। पैसे मेंटेन करना होगा, मेट्रो सिटी में है तो आपको 2000 मेंटेन करना होगा, सेमी अर्बन से है तो 1000 मेंटेन करना होगा और रूरल एरिया से है तो आपको 500 रुपये मेंटेन करना होगा अपने अकाउंट में। डेबिट कार्ड की बात करें दोनों बैंकों में तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आपको रुपए की तरफ डेबिट कार्ड दिया जाता है, जिसका चार्जेस नॉर्मल होता है 150 रुपये प्लस में GST। वहीं पे पंजाब नेशनल बैंक में भी आपको रुपए का डेबिट कार्ड दिया जाता है। मास्टर का डेबिट कार्ड आपको देखने को मिलता है, वर्चुअल डेबिट कार्ड जो कि PNB के मोबाइल बैंकिंग में आपको एक्टिवेट हो जाएगा जैसे ही अकाउंट आप ओपन करेंगे। और फिजिकल डेबिट कार्ड जो आपको मिलेगा वो रुपए की तरफ से रहेगा।
अगर आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड मिलता है तो उसका चार्जेस थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा होगा, और क्लासिक डेबिट कार्ड मिलता है तो वहाँ पे आपको 150 रुपये प्लस में 18% GST charge देना होगा डेबिट कार्ड का सालाना। GST मिला के 177 रुपये आपके अकाउंट से हर साल कटेंगे अगर आप डेबिट कार्ड यूज़ करेंगे तो। चेकबुक की बात करें तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में चेकबुक लेने के लिए आपको सिग्नेचर अपडेट कराने होंगे ब्रांच में जाके, तब आपको चेकबुक दिया जाएगा। वहीं पे PNB bank में वीडियो KYC में अगर आपका सिग्नेचर अपडेट कर दिया जाता है तो ईजिली आपको घर पे welcome kit send किया जाता है, जिसमें चेकबुक और डेबिट कार्ड आपको मिल जाता है। तो PNB में आपको चेकबुक भी साथ ही साथ आपको मिल जाता है अकाउंट ओपनिंग के साथ में। दोस्तों अब बात आती है कि दोनों में से कौन से बैंक में हमें अपना अकाउंट ओपन करना चाहिए, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में या फिर PNB में। तो देखिए, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में अगर आप अकाउंट ओपन करते हैं तो सीधा सा मतलब है कि यहाँ पे आपको पैसे मेंटेन करना होगा। रेगुलर सेविंग अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसा कि मेंटेनेंस बैलेंस मैंने आपको बताया है, वो पैसे अगर आप मेंटेन नहीं करेंगे तो बैंक आपसे चार्ज काटेगी। और जो भी नॉन मेंटेनेंस का चार्जेस होता है वो क्वार्टरली यहाँ पे चार्जेस कटता है, यानी कि 3 मंथ तक पैसा मेंटेन नहीं करते हैं तो चार्ज आपके अकाउंट से कटेंगे। साथ ही में आपको डेबिट कार्ड का चार्ज देना होगा, SMS alert का चार्ज देना होगा। वहीं पे बात करें PNB में तो basic saving deposit account open करते हैं तो इसमें कोई भी चार्ज नहीं है, किसी भी तरह का कोई भी चार्ज आपको नहीं देना होगा। ना तो SMS alert का चार्जेस है, ना फिर फंड ट्रांसफ़र का चार्जेस है, ना डेबिट कार्ड का कोई इशुएंस चार्जेस है, एनुअल चार्ज देना होगा, और ना ही आपको अकाउंट मेंटेन करना होगा PNB bank में। तो PNB bank का और डिटेल में वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उस वीडियो को जाके चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों मेरे सजेशन से आपको PNB में अपना अकाउंट ओपन करना चाहिए। अगर आपके नज़दीकी में PNB bank है तो PNB bank में आप ऑनलाइन सेविंग अकाउंट ओपन करिए, आपको ब्रांच जाने की भी कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार।